Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 6th English, which is Fair Play. तो पहले जो टाइटल है इसका मतलब समझ लेते हैं। अगर कोई भी पर्सन किसी डिसीजन मेकिंग पोजीशन पर है जहाँ पे उसको कोई फैसला देना है, तो वो Fair Play तब करेगा जब वो दोनों साइड्स के साथ इम्पार्शियल ट्रीटमेंट करेगा, मतलब किसी भी तरफ पार्शियलिटी नहीं करेगा, बिल्कुल निष्पक्ष होकर अपना डिसीजन देगा। फॉर एग्जाम्पल, जब आप कोई गेम खेलते हैं, कोई देखते हैं गेम, तो उसमें Fair Play के लिए एम्पायर्स होते हैं, रेफरीज होते हैं, और वो ऐसा नहीं है कि किसी भी टीम की तरफ पार्शियलिटी करते हैं, वो हमेशा बाय the rule अपना डिसीजन देते हैं। इसको बोलते हैं हम Fair Play करना, निष्पक्ष डिसीजन देना अपना, या फिर आप कह सकते हैं न्यायपूर्ण व्यवहार करना। ओके, तो ये है आपके चैप्टर के टाइटल का मतलब। हालांकि फेयर और प्ले ये वर्ड अलग-अलग है। फेयर मतलब होता है सही, प्ले करना मतलब कोई काम करना, वैसे प्ले मतलब खेलना भी होता है, प्ले मतलब नाटक भी होता है। तो यहाँ पर लेकिन सही काम थोड़ा सा ज़्यादा करेक्ट बैठ रहा है। और हालांकि Fair Play का मतलब ये है निष्पक्ष व्यवहार, बिना किसी की, बिना किसी की तरफ पार्शल हुए, बिना किसी की साइड लिए, बाय the rule कोई डिसीजन देना, उसको बोलते हैं Fair Play करना। ओके, चलिए चैप्टर रीड करते हैं, देखते हैं चैप्टर में कौन है जो कुछ डिसाइड कर रहा है और वो Fair Play कर रहा है या नहीं। उससे पहले अगर कोई भी बच्चा न्यू हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, let's begin. Before you read, आप पढ़े उससे पहले, has your best friend ever done something you thought was wrong? क्या आपके बेस्ट फ्रेंड ने कभी कोई ऐसा काम किया जो आपको लगा हो कि ये तो इसने गलत किया? What did you do then? आपने उसके बाद क्या किया? Did you keep quiet? क्या आप शांत रहे कि चलो मेरा दोस्त है, बेस्ट फ्रेंड है, और did you tell your friend what you thought? या फिर आपने उसको बताया कि ये गलत है और मुझे ये गलत लगता है। तो आपने क्या किया इन दोनों में से? आप शांत रहे या फिर बताया? Read this story about two friends. अब हम एक कहानी पढ़ने वाले हैं जो दो दोस्तों के बारे में है। Who had to decide what was more important, जिन्हें ये डिसाइड करना है कि क्या ज़्यादा ज़रूरी है, फ्रेंडशिप एंड एनिमिटी, दोस्ती और दुश्मनी, या फिर a sense of what is right and what is wrong, या फिर एक सेंस कि क्या सही है या गलत है। दोस्ती में भी कई बार हम दोस्त के फेवर में डिसीजन देते हैं और दुश्मनी में भी कई बार ऐसा होता है आप हमेशा गलत सही को भूल जाते हैं और उसके अगेंस्ट डिसीजन देते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे दोस्ती दुश्मनी ज़्यादा ज़रूरी है या फिर क्या सही है या क्या गलत वो ज़्यादा ज़रूरी है। Part 1, Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends. Jumman Sheikh और अलगू चौधरी बहुत अच्छे दोस्त थे। So strong that their bond of friendship that when either of them went away from the village, उनका स्ट्रॉन्ग, उनका बॉन्ड जो है वो इतना फ्रेंडशिप का वो इतना स्ट्रॉन्ग था, इतना मजबूत था कि जब उनमें से ईदर ऑफ देम मतलब कोई भी उनमें से went away from the village, गांव से कहीं जाता था, the other looked after his family, दूसरा लुक आफ्टर करता था, देखभाल करता था उसकी फैमिली का। अल, अलगू चौधरी अगर जा रहे हैं तो जुम्मन देखभाल करेंगे, जुम्मन अगर जा रहे हैं तो अलगू करेंगे। Both were greatly respected in the village और दोनों को ही गाँव में खूब रिस्पेक्ट भी मिलती थी, खूब इज्जत भी मिलती थी। Jumman had an old aunt who had some property. Jumman की एक बूढ़ी आंट थी, एक्चुअली इनकी मौसी थी, अगर आपने प्रेमचंद की ये कहानी हिंदी में पढ़ी हो तो उनकी एक मौसी थी हु हैड सम प्रॉपर्टी, जिनके पास कुछ प्रॉपर्टी थी, जायदाद थी। This she transfer to him on the understanding that she would stay with him. उसने ये सारी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर दी जुम्मन को इस अंडरस्टैंडिंग में, इस समझ के साथ कि वो अब उन्हीं के साथ स्टे करेगी and he would look after her, और वो उनकी देखभाल भी करेगा। ठीक है, एक बूढ़ी मौसी थी, अकेली थी, उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी जुम्मन को दे दी कि चलो मैं अब तुम्हारे साथ ही रहूँगी, तुम बस मेरी देखभाल करना और ये तुम्हारी हुई। The arrangement worked well for a couple of years. ये जो अरेंजमेंट उन्होंने किया प्रॉपर्टी के बदले देखभाल का, ये कपल ऑफ ईयर्स मतलब कुछ दो सालों तक तो चला। देन द सिचुएशन चेंज्ड, फिर सिचुएशन थोड़ी सी चेंज हो गई, बदल गई। Jumman and his family were tired of the old relative. वो अपने पुराने रिलेटिव जो थे वो उनके उनसे टायर्ड हो गए, थक गए, परेशान हो गए। Jumman became as indifferent to her as his wife. Indifferent होना हम बोलेंगे कि एफर्टलेस हो जाना, कोई फ़र्क ही ना पड़ना, वो क्या कह रही है सुन, सुनते ही नहीं, इनअटेंटिव हो जाना, है ना। तो वो जुम्मन और उनकी वाइफ एज हिज वाइफ दोनों ही काफ़ी इनडिफरेंट हो गए उनकी तरफ, उनकी सुनते नहीं थे, ना ही ज़्यादा ध्यान देते थे। Who grudged even the little food. Grudge करना मतलब होता है गुस्सा करना, एंग्री होना बहुत छोटी छोटी बातों पर। यहाँ पर आपको मीनिंग दिए भी हुए हैं। इंडिफरेंट हो जाना मतलब इंटरेस्ट लूज कर देना, ध्यान ना देना बिल्कुल भी। ग्रज्ड मतलब अनविलिंगली कोई काम करना बिना इच्छा के, गुस्सा करना या फिर अनहैप्पी रहना, दुखी हो जाना किसी से। स्वालोड दीज इंसल्ट्स मतलब टॉलरेट करना, खैर ये बाद में आएगा वर्ड। तो वो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाती थी। Even the little food that the lady wanted every day, जो थोड़ा सा खाना भी उनको देना पड़ता था तो उसमें भी वो बहुत गुस्सा हो जाती थी। जब शुरू में प्रॉपर्टी मिली तो दो साल तक तो बहुत अच्छे से काम किया, लेकिन अब परेशान हो गए थे वो उससे। She swallowed these insults along with her food for a few months. अब जो मौसी थी उन्होंने कुछ स्वैलो करना वैसे मतलब निगलना होता है, लेकिन स्वैलो इंसल्ट को करना, बेइज्जती को स्वैलो करना मतलब वो उन्होंने कुछ कहा नहीं कुछ महीनों तक, तो उन्होंने वो सहती रही, सहना ज़्यादा सही होगा यहाँ पर उस इंसल्ट को, उन सभी बेइज्जती को जो वो उसकी करते थे। But patience has its limit, लेकिन पेशेंस की भी अपनी एक लिमिट होती है। पेशेंस मतलब धीरज, जब आप कुछ कहते नहीं उसकी भी लिमिट है, आप एक लिमिट तक ही बर्दाश्त कर सकते हो, जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर आपको उसके अगेंस्ट बोलना ही पड़ता है।
One day she spoke to Jumman. एक दिन वो जुम्मन से बोलती है, my son, it is now obvious that I am not wanted in your house. ये तो अब ऑब्वियस है, ऑब्वियस होना मतलब जाहिर होना, ये तो सबको जाहिर है, सबको पता है कि I am not wanted in your house, मैं अब तुम्हारे घर में कोई मुझे चाहता नहीं है। Kindly give me a monthly allowance so that I can set up a separate kitchen. मुझे तुम मंथली थोड़ा सा अलाउंस दे दिया करो, थोड़े से पैसे दे दिया करो, जिससे कि मैं अपना एक सेपरेट मतलब अलग से एक किचन सेटअप कर लूँ। एटलीस्ट खाना तो वहाँ पर मैं खा ही लूँगी, तो मुझे थोड़ा सा हर महीने कुछ पैसे तुम दे दिया करो। My wife knows best how to run the house. मेरी पत्नी जानती है कि घर कैसे चलाना है। बी पेशेंट, आप पेशेंट रहिए, पेशेंस रखिए, धीरज रखिए। सेड जुम्मन शेमलेसली, शेमलेसली मतलब बेशर्मी से, बड़ी बेशर्मी से उसने कहा, जब बेचारी बुढ़िया इतने परेशान होकर सिर्फ कुछ अलाउंस मांग रही है, कुछ भत्ता मांग रही है, जितना किचन में खर्च हो उतना दे दो, तो वो बड़ी शेमलेसली कहता है कि मेरी पत्नी को पता है घर कैसे चलाना है, आप शांत रहो। This made his aunt very angry. इससे उनकी आंट जो है बहुत ही गुस्सा हो गई। And she decided to take her case to the village panchayat. और उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने इस केस को विलेज पंचायत में लेके जाएगी। पंचायत का कॉन्सेप्ट आपने अपनी सिविक्स में भी पढ़ा होगा। गांव के जो फैसले हैं वो पंचायत लेती है और वो मानने भी पड़ते हैं गांव के लोगों को। For many days the old lady was seen talking to the villagers. कई दिनों तक फिर उस ओल्ड लेडी को देखा गया कि वो गांव के लोगों से बात कर रही है, उनको एक्सप्लेन कर रही है पूरा हर केस, अपना पूरा केस कि कैसे उसकी प्रॉपर्टी ली गई, बदले में डील हुई कि उसको रखेंगे, केयर करेंगे, लेकिन दो साल बाद ये हुआ, फिर उसने अलाउंस मांगा, वो भी नहीं दिया गया। सबको बताती है अपना केस क्या है। सीकिंग their support, सीक करना मतलब मांगना, उनका सपोर्ट, उनका सहयोग वो मांग रही थी कि मेरी, मेरा सहयोग करो, मेरा सपोर्ट करो। सम सिंपैथाइज्ड विद हर, कुछ ने सिंपैथी दिखाई, मतलब कि सहानुभूति दिखाई कि अरे आप कई बार होता है ना बहुत बुरा हुआ, सहानुभूति दिखाना, सिंपैथा-, सिंपैथाइज करना, दया दिखाना, ओके, पिटी फील करना with her. Other laughed at her, कुछ उसके ऊपर हंसे। And few other advised her to make it up with her nephew and his wife. कुछ ने उसको ये एडवाइस दिया, ये सलाह दी कि आप अपनी जो नेफ्यू है आपका भतीजा और उनकी पत्नी जो है उनके साथ आप खुद ही मेकअप, मेक it up, खुद ही फैसला कर ले, बात कर ले। At last she came to Algu Chaudhary and spoke to him. आखिरकार वो अलगू चौधरी के पास आती है और उनसे बात करती है। You know चाची, Jumman is my best friend. चाची तुम जानती हो ना जुम्मन मेरा बेस्ट फ्रेंड है, सबसे अच्छा दोस्त है, अलगू चौधरी कहता है। How can I go against him, मैं उसके खिलाफ कैसे जा सकता हूँ, उसके अगेंस्ट कैसे जा सकता हूँ, Algu said. But is it right my son, लेकिन क्या ये सही है? To keep mum, keep mum, mum रहना मतलब कि चुप रहना, and not say what you consider just and fair.
और जो जस्ट एंड फेयर, जस्ट मतलब जस्टिस से ये वर्ड बना है, जस्टिस मतलब न्याय होता है। तुम्हें लगता है कि कोई चीज़ जस्ट है, न्यायिक है और फेयर भी है, निष्पक्ष है, सही है, जिसको तुम ये मानते हो, कंसिडर करते हो कि हाँ जो तुम कह रही हो मौसी वो तो सही है, लेकिन फिर भी तुम मम रहोगे, फिर भी तुम चुप रहोगे, क्या ये सही है? Pleaded the old lady. Old lady ने प्लीड किया। प्लीड करना मतलब निवेदन करना, रिक्वेस्ट करना। Come to the panchayat and speak the truth. मेरे साथ पंचायत में चलो और सच बोलो। She said. Algu didn't reply. Algu ने तब कोई रिप्लाई नहीं किया। But her words keep ringing in his ears. लेकिन उसके कान में उसके शब्द बजते रहे कि तुम्हारा दोस्त है तो क्या हुआ, ऐसे चुप रहना किसी सही बात पर क्या सही है। सेकेंड पार्ट देखते हैं अब क्या हुआ। The panchayat was held the same evening under an old banyan tree. उसी शाम को एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे पंचायत बुलाई गई शाम को। Jumman stood up and said, Jumman खड़ा होता है और कहता है, the voice of the panch is the voice of God. जो पंचों की जो वाणी है वो भगवान की ही वाणी है, मतलब जो कहेंगे वो मान लूंगा मैं। Let my aunt nominate the head panch. मेरी आंट अब हेड पंच नॉमिनेट करेगी। I will abide by her decision. Abide by कर मतलब होता है एक्सेप्ट करना, और मैं बिल्कुल उसको मानूंगा। वो अपनी आंट को ही कहता है कि जिसको ये आप पंचों का डिसीजन फाइनल है, अब हेड पंच बताओ कौन है। हेड पंच पंचों में सरपंच होता है। अगर बाई चांस कोई रू-, कोई बात है जो पांचों में सहमति नहीं हो रही है उन पांच लोगों में, तो फिर हेड पंच की मानी जाती है। तो वो अपनी मौसी को कहता है कि आप डिसाइड करो कि हेड पंच कौन बनेगा। The panch knows neither friend nor enemy. What do you say to Algu Chaudhary, the old lady announced. तो वो कहती है कि जो पंच है वो ना तो किसी के दोस्त होते हैं ना ही दुश्मन होते हैं। तुम अलगू चौधरी के बारे में क्या कहती हो, लेडी अनाउंस करती है, ये सभी के सामने बोलती है। तो वो कहती है कि पंच ना दुश्मन होते ना दोस्त होते, अलगू चौधरी को रख लो head panch. Fine, replied Jumman, hiding his joy over this unexpected piece of luck. तो अनएक्सपेक्टेड जो उसने उम्मीद नहीं की थी, एक्सपेक्ट नहीं किया था, ये तो बिल्कुल पीस ऑफ लक की तरह हो गया, उसका भाग्य जैसे उसका साथ दे गया, क्योंकि जुम्मन उसका दोस्त है। तो वो कहता है ठीक है, और अपनी जो खुशी है उसको छुपाता है कि अलगू बन गया तो खुशी है अंदर से, लेकिन जाहिर नहीं होने देता। कहता है ठीक है अलगू ठीक है, इसी को ही बना दो हेड पंच। चाची, you are aware of my friendship with Jumman, said Algu. Algu फिर से कहता है कि चाची तुम्हें पता है जुम्मन के साथ मेरी दोस्ती है। I know that, replied the aunt. अब आंट रिप्लाई करती है वो मैं जानती हूँ, but Also know, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ that you will not kill your conscience for the sake of friendship. Con और साइंस से मिलके ये वर्ड बना है, लेकिन इसको कॉन्शियंस प्रोनाउंस करेंगे आप। कॉन्शियंस मतलब होता है आपके अंदर की आवाज़, अंतरात्मा की जो आवाज़ है। कई बार आप कहते हैं ना कुछ काम आप कर रहे हैं लेकिन मेरी कॉन्शियंस अलाउ नहीं कर रही, मतलब अंदर से आपको अच्छा फील नहीं होता। तो वो कहती है लेकिन मैं, मैं ये भी जानती हूँ कि अपनी फ्रेंडशिप के लिए, for the sake of your friendship, उसके लिए तुम अपनी कॉन्शियंस को, जो अंदर की आवाज़ है तुम्हारी, उसको किल नहीं करोगे, उसको नहीं मारोगे, सही ही लोगे। God lives in the heart of the panch, पंचों के तो दिल में भगवान बसते हैं। And his voice is the voice of God, और जो पंच की आवाज़ होती है वही भगवान की आवाज़ हम उसको मानते हैं। And the old lady explain her case, और ओल्ड लेडी फिर अपना पूरा केस एक्सप्लेन करती है अलगू के सामने। जुम्मन सेड अलगू, अलगू जुम्मन को कहते हैं, you and I are old friends, तुम और मैं पुराने दोस्त हैं। Your aunt is as dear to me as you, तुम्हारी आंट भी उतनी ही मुझे डियर है जितनी कि तुम्हें है। Now I am a panch, लेकिन अब मैं पंच हूँ। You and your aunt are equal before me, तुम और तुम्हारी आंट मेरे सामने बिल्कुल बराबर है। What have you to say in the, in your defence, तुम्हें अपने डिफेंस में, अपने पक्ष में क्या कहना है। इन्होंने अपनी बात कह दी है, केस रख दिया है, अब तुम बताओ। Three years ago began Jumman, Jumman शुरू करता है कि तीन साल पहले my aunt transfer her property to me, मेरी आंट ने सारी प्रॉपर्टी मुझे ट्रांसफ़र की। I promise to support her as long as she lived, मैंने प्रॉमिस किया कि मैं उन्हें सपोर्ट करूंगा जब तक वो जिंदा रहेगी। I have done all I could, जितना मैं कर सकता था मैंने किया। There have been a couple of quarrel between my wife and her but I can't stop it. कुछ क्वेरल मतलब कुछ झगड़े, कुछ बहस होगी मेरी वाइफ के और इनके बीच में, uh, between her and my wife, but I can't stop it, लेकिन उसको तो मैं नहीं रोक सकता। Now my aunt is claiming a monthly allowance, अब ये मुझसे मंथली अलाउंस मांग रही है from me, this is not possible, ये पॉसिबल नहीं है। That's all I have to say, मुझे बस इतना ही कहना है कि इनके बीच में कोई झगड़ा हुआ उसे मैं नहीं रोक सकता, इस बार इस सिर्फ इतनी सी बात पर ही ये मंथली अलाउंस मांग रही है मुझसे। Jumman was cross examined by Algu and others, Jumman को क्रॉस एग्जामिन किया गया। क्रॉस एग्जामिन करना मतलब क्रॉस क्वेश्चनिंग की गई, अच्छा तुमने ये कहा, उसके ऊपर एक और क्वेश्चन पूछा गया, अगली स्टेटमेंट में से ढूंढ के एक और क्वेश्चन पूछा गया। Then Algu announced, फिर अलगू अनाउंस करते हैं, we have gone into the matter carefully, हमने इस मैटर को, इस ये जो बात है इसको बहुत केयरफुली एग्जामिन किया है। इन आर ओपिनियन, और हमारे ओपिनियन में, हमारी राय में, Jumman must pay his aunt a monthly allowance, Jumman को उनकी आंट को मंथली अलाउंस पे करना चाहिए, और else the property goes back to her, या फिर उनकी प्रॉपर्टी उन्हें वापस चली जाएगी। Now the two friends were seldom seen together.
सेल्डम मतलब होता है कभी कभी। अब जो दोनों दोस्त इतने गहरे दोस्त थे, हमेशा साथ में रहते थे, एक दूसरे के घरों, फैमिली की देखभाल करते थे, वो बहुत कम मतलब कभी कभी ही साथ में देखे जाते थे। The bond of the friendship between them was broken. जो बॉन्ड था उन दोनों की फ्रेंडशिप का वो अब टूट चुका है। In fact Jumman was Algu's enemy and wanted his revenge. Revenge मतलब होता है बदला। इनफैक्ट जुम्मन जो है अब अलगू का दुश्मन था और जुम्मन को अभी अपना बदला चाहिए था जो उसके साथ हुआ। ओके, यहाँ पर पार्ट टू खत्म होता है, पार्ट थ्री पर आते हैं। अब देखिए क्या हुआ। डेज पास्ट, दिन बीतते गए, and as ill luck would have it, और इसको आप खराब लक, खराब भाग्य ही कहिए, बुरा वक्त कहिए, Algu Chaudhary found himself in a tight spot. Tight spot मतलब होता है कोई मुश्किल घड़ी, डिफिकल्ट सिचुएशन। बड़ी ही मुश्किल घड़ी में वो अपने आप को पाता है। क्या हुआ ऐसा देखते हैं। One of his fine pair of bullock died. उसके जो, उसके पास बहुत अच्छा एक बुलॉक का पेयर था, एक बैलों का जोड़ा था, उनमें से एक मर जाता है। And he sold the other to Samjhu Sahu, और उसने समझू साहू को दूसरा बेच दिया, a cart driver of his village, जो कि उसके गांव में कार ड्राइवर था, एक गाड़ी चलाने वाला था। कार्ट बैलगाड़ी को बोलते हैं, तो एक वो उसको बेच देता है। The understanding was that Sahu would pay the price of the bullock in a month's time. और ये अंडरस्टैंडिंग हुई आपस में, ये सहमति हुई कि एक महीने के अंदर बुलॉक का प्राइस वो वापस दे देगा Samjhu Sahu. It so happened that the bullock died within a month. और फिर हुआ कि दूसरा भी जो बैल है वो एक महीने के अंदर मर जाता है। Several months after the bullock's death, कुछ महीने बीत गए हैं बुलॉक की डेथ को, Algu reminded Sahu of the month money he hadn't paid, he hadn't yet paid. Algu remind कराता है, याद दिलाता है साहू को वो पैसा जो उसने अब तक नहीं दिया। Sahu got very annoyed. Sahu बहुत अनॉय हो जाता है, मतलब तंग, परेशान, नाराज हो जाता है। I can't pay you a penny for the wretched beast you sold me. Wretched मतलब होता है मनहूस। तो तुमने जो मुझे वो मनहूस जानवर दिया था उसके लिए मैं तुम्हें एक पेनी भी नहीं दूंगा, एक धेला भी नहीं दूंगा। He brought us nothing but ruin. वो हमारे लिए कुछ भी नहीं लेके आया जो तुमने बैल दिया था, उसने कुछ कमाया तो क्या, हमारे लिए सिर्फ वो रुइन। रुइन करना मतलब बर्बाद करना होता है, लेकिन बर्बादी ही हमारे लिए सिर्फ वो लेके आया जो तुमने हमें दिया, एक महीने में वो मर गया। तो कितना बड़ा ही मनहूस था, उसकी वजह से बर्बादी ही आई है हमारे घर में और कुछ नहीं आया, उसके लिए मैं अब तुम्हें कुछ नहीं दूंगा। I have a bullock, use it for a month and then return it to me. मेरे पास एक और बैल है, तुम मेरा बैल यूज़ कर लो क्योंकि मैंने तुम्हारा एक महीने तक यूज़ किया, उसके बाद उसे मुझे वापस कर देना। No money for the dead bullock, उस मरे हुए बुलॉक के लिए एक भी पैसा नहीं। He said angrily, बड़े गुस्से से वो कहता है।
Algu decided to refer the case to the panchayat. Algu ने सोचा कि इस केस को तो पंचायत में ले जाना पड़ेगा। For a second time in a few months preparations for holding the panchayat were made. और कुछ ही महीनों में फिर दूसरी पंचायत के लिए तैयारियां होने लगी। And both the parties started meeting people seeking their support. और दोनों ही पार्टीज गांव में लोगों से मिलने लगी अपने सपोर्ट में लोगों को करने के लिए। The panchayat was held under the old banyan tree. उसी पुराने बरगद के पेड़ के नीचे पंचायत हुई। अलगू स्टूड अप, अलगू खड़ा होता है और कहता है, the voice of the panch is the voice of God. पंच की जो वाणी है वो भगवान की वाणी है। Let Sahu nominate the head panch. Sahu अब हेड पंच को नॉमिनेट करेगा। I will abide by his decision, और मैं उसके डिसीजन को मानूंगा, अबाइड करूंगा उससे। Sahu saw his chance. Sahu ने अपना चांस देखा and proposed the name of Jumman, और जुम्मन का नाम प्रपोज कर दिया, आगे रख दिया। अलगूज हार्ट सैंक, अलगू का दिल जो है वो बैठ गया। सैंक मतलब वैसे डूबना होता है, लेकिन दिल डूबना मतलब दिल बैठ जाना। एंड ही टर्न पेल, और वो पीला पड़ गया बिल्कुल। But what could he do, लेकिन वो क्या कर सकता है, उसके पत को पता है कि पहले क्या हुआ है, और उसको ये लगता होगा कि शायद जुम्मन अब अपना बदला लेगा, वैसे ही वो कई दिनों से बदले की तलाश में है। The moment Jumman became head panch he realised his responsibility as जज। लेकिन जिस समय, जिस मोमेंट में जुम्मन हेड पंच बनता है, उसको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी का रियलाइजेशन होता है, एहसास होता है। And the dignity of his office, और जो उसको पद मिला है उसकी क्या गरिमा है, क्या डिग्निटी है, क्या मर्यादा है, वो फील करता है। Could he seated in the high place have his revenge now? क्या वो इतने बड़े प्लेस पर बैठ कर कि उसको पंच, हेड पंच बनाया गया, अपना रिवेंज ले सकता है, अपना बदला ले सकता है? ही थॉट एंड थॉट, वो सोचता रहा और सोचता रहा कि मैं ऐसे पद पे बैठा हूँ, क्या मुझे इसको यूज़ करना चाहिए अपना बदला लेने के लिए? नो, ही मस्ट not, नहीं, मैं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। Allowed his pers-, allow his personal feeling to come in the way of speaking the truth and doing justice. एक second, no he must not allow his personal feelings, उसे अपनी पर्सनल फीलिंग को अलाउ नहीं करना चाहिए कि वो यहाँ पर, uh, to come in the way, कि वो बीच में आए, speaking the truth and doing justice, न्याय करने के और सच बोलने के, सच बोलने और न्याय करने के बीच में उसकी जो फीलिंग है अलगू के प्रति, जो दुश्मनी है, उसको बीच में वो नहीं लेकर आएगा, ऐसा उसने फैसला किया। Both Algu and Sahu stated their cases, दोनों ने अपने केस बताए क्या क्या हुआ था। They were cross examine, cross questioning किए गए, क्रॉस एग्जामिन किए गए। And the case was considered deeply, और बहुत गहराई से केस को देखा गया। Then Jumman stood up, फिर जुम्मन खड़ा होता है और अनाउंस करता है, It is our opinion that Sahu should pay Algu the price of bullock. हमारा ये फैसला है, हमारी ओपिनियन में साहू को अलगू के पैसे जो है बुलॉक के वो देने चाहिए। When Sahu bought the bullock, जब साहू ने बुलॉक खरीदा, it suffered from no disability और डिजीज, उसको कोई भी डिसेबिलिटी या डिजीज बीमारी नहीं थी। The death of the bullock was unfortunate, जो डेथ हुई बुलॉक की वो उसका वो बड़ी ही अनफॉर्चुनेट है, बदकिस्मती है एक तरीके से, किस्मती है। But Algu can not be blamed for it, लेकिन अलगू को इसके लिए ब्लेम नहीं किया जा सकता। Algu could not contain his feeling, Algu अब अपनी जो फीलिंग थी, जो पहले वो बहुत डरा हुआ था, अब लेकिन जैसे उसने फैसला सुनाया उससे अपने जो फीलिंग है उसको अंदर नहीं रोका गया। ही स्टूड अप, वो खड़ा होता है and said loudly over and over again, और बार बार जोर जोर से कहता है, victory to the panchayat, this is justice, ये जीत हुई है पंचायत की और ये न्याय है, और सच में God lives in the voice of panch, सच में पंच की आवाज़ में भगवान ही निवास करता है। कि जब आप उस कुर्सी पर बैठते हैं वहाँ पर जब आपको लगता है कि आपके फैसले से किसी कोई अफेक्ट होने वाला है, तो फिर आप दोस्ती दुश्मनी नहीं देखते, फिर आप जो सही गलत है वो देखते हैं। सून आफ्टर, जल्दी ही Jumman came to Algu, Jumman came to Algu, embraced him and said, Jumman Algu के पास आता है, एम्ब्रेस करता है, उसको गले लगाता है और कहता है, since the last panchayat I have become your enemy, आखिरी पंचायत के बाद से मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था। टुडे आई रियलाइज, आज मुझे एहसास हुआ, what it mean to be a panch, कि एक पंच होना क्या होता है। A panch has no friends no enemy, किसी भी पंच का ना कोई दोस्त होता है ना ही दुश्मन। ही नोज ओनली जस्टिस, उसको तो सिर्फ जस्टिस का पता है, सिर्फ न्याय का पता है। Let no one deviate from the path of justice, deviate करना मतलब भटकना होता है। कोई भी जस्टिस के पाथ से, रास्ते से, न्याय के रास्ते से ना भटके, एंड जस्टिस और ट्रुथ के, सच्चाई और न्याय के रास्ते से ना भटके, फॉर फ्रेंडशिप और एनिमिटी, सिर्फ दोस्ती या दुश्मनी के लिए। अलगू एम्ब्रेस्ड हिज फ्रेंड, उसको गले लगाता है, एंड वेप्ट, और रोता है। And the tears washed away all the dirt, और जो टीयर्स हैं, जो आंसू है, वो पूरी उस डर्ट को धो देते, धो देते हैं, उस धूल को जो कि मिसअंडरस्टैंडिंग की उनके बीच में थी, जो दोनों के बीच में गलत फहमी हो गई थी, उसकी धूल को वो आंसू धो देते हैं और वो फिर से फ्रेंड्स बन जाते हैं। ओके, तो आई थिंक जो ये कहना चाह रहा है चैप्टर वो आपको लाउड एंड क्लियर होगा, बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। ये कहानी लिखी है प्रेमचंद जी ने। तो चलिए, that's all for now, thank you so much for watching. Quiz इसकी बहुत जल्दी अपलोड कर दी जाएगी टू टेस्ट कि कितने अच्छे से आपने स्टोरी को समझा है। Okay, thanks again.